पावर स्टार पवन सिंह के फैंस हमेशा से ये चाहते हैं कि पावर स्टार जब भी कुछ करें तो हमेशा हट कर करें, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो लगातार ये सवाल करते आ रहे हैं कि भले ही पावर स्टार पवन सिंह कितने भी बड़े स्टार क्यों ना हो, वो Bollywood की फिल्मों में काम तो कभी किए नहीं, ना Bollywood के लिए गाना गाया। वहीं आप अगर पंजाबी सिंगरों को ले देख ले, बड़े से बड़ा सिंगर है वो Bollywood के लिए गाना गाता ही है। तो चलिए आपको इसका भी जवाब देते हैं। पावर स्टार पवन सिंह के मैनेजर अमित सिंह ने एक इंटरव्यू में ये कबूला था कि पावर स्टार पवन सिंह को काफ़ी ऑफर आते हैं Bollywood की, और इतने बड़े कि शायद उसे इनकार करने से पहले हर बड़ा सितारा एक से दो बार सोचता है, लेकिन पावर स्टार पवन सिंह ने कभी नहीं सोचा, क्योंकि वो हमेशा से अपने भोजपुरी इंडस्ट्री को प्यार करते हैं और उनका यही कहना है कि Bollywood वाले आकर भोजपुरी में काम करें, ना कि भोजपुरी वाले जाकर Bollywood में काम करें। यानी कि भोजपुरी इंडस्ट्री की पावर स्टार पवन सिंह रिच बढ़ाना चाहते हैं, उसे रिच बनाना चाहते हैं, इसलिए वो Bollywood में नहीं काम करना चाहते, ना Bollywood के एक्टरों के लिए काम करना चाहते हैं। और इसी से एक रिलेटेड आपको और किस्सा बता दें कि खुद लॉलीपॉप के जो मेकर है उन्होंने कई बार इस बात का खुलासा किया है कि लॉलीपॉप गाना, जो कि भोजपुरी का माइलस्टोन गाना है, मास्टरपीस गाना है, उस गाने को लेकर कई मर्तबा Bollywood के बड़े-बड़े ऑफर आ चुके हैं कि ये गाना उन्हें बेच दिया जाए, लेकिन अभी तक लॉलीपॉप गाना इसलिए Bollywood में नहीं बिका क्योंकि इसके मेकर जानते हैं कि ऐसा गाना सदियों में एक बार बनता है, दशकों में एक बार बनता है और बनने के लिए बाद इसे बेचना कहीं से भी इन्हें बेईमानी ही नज़र आता है। तो आप क्या कहेंगे हमारे इस रिपोर्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए।